डेड़ साल के अंतराल के बाद करतारपूर साहिब कोरिडोर अब फिर से खुल गया है साथियों गुरु नानक जी ने कहा है वीच दुनिया सेवी कमाईये तदर्गी बेशन पाईये यानि संसार में सेवा का मार्ग अपनाने से ही जीवन सफल होता है हमारी सरकार इसी सेवा भावना के साथ देश वांस्यों का जीवन आसान बनाने में जुटी है नजाने कितनी पेडिया जिन सपनों को सच होते देखना चाहती थी भारत आज उन सपनों को पूरा करने का भरपूर प्रयास कर रहा है साथियों अपने पांच दसक के सारवजनिक जीवन में मैंने किसानों की परिशानियों को उनकी चुनोतियों को बहुत करीब से देखा है महसूस किया है इसलिए जब देश ने मुझे दोहजार चौदा में प्रधान मंत्री के रूप में सेवा का अवसर दिया तो हमने क्रशी विकास किसान कल्यान को सरवोच्य प्राथिक्ता दी साथियों इस सच्चाई से बहुत लोग अंजान है कि देश के सो में से अस्वी किसान छोटे किसान है उनके पास दो हेक्टर से भी कम जमीन है आप कल्पना कर सकते हैं इन छोटे किसानों की संख्या दस करोड से भी ज़्यादा है उनकी पूरी जिन्दगी का आधार यही छोटी सी जमीन का टुकड़ा है यही उनकी जिन्दगी होती है और इस छोटी सी जमीन के सहारे ही वो अपना और अपने परिवार का गुजारा करते हैं पीड़ी दरपीड़ी परिवारों हमें होने वाला बटवारा इस जमीन को और छोटा कर रहा है इसलिए देश के छोटे किसानों की चुनोतियों को दूर करने के लिए हमने बीज, बीमा, बाजार और बचत इन सभी पर चव तरफा काम किया सरकार ने अच्छी क्वालिटी के बीच के साथ ही किसानों को निम कोटेड यूरिया, स्वाइल हेल्ट कार्ड, माइक्रो इरिगेशन जैसी सुविधाओं से भी जोड़ा हमने 22 करोड स्वाइल हेल्ट कार्ड किसानों को दिये और इस वईज्ञानिक अभियान के कारण एग्रिकल्चर प्रोड़क्शन भी बढ़ा साथियों हमने फसल बिमा योजना के ओ अधिक प्रभावी बनाया उसके दाइरे में जादा किसानों को लाए आपदा के समय जादा से जादा किसानों को आसानी से मुवावजा मिल सके इसके लिए भी पुराने नियम बढ़ ले इस वज़े से बीते चार साल में एक लाख करोड रुपे से अधिक का मुवावजा हमारे किसान भाई बेहनों को मिला है हम छोटे किसानों और खेत में काम करने वाले स्रमी को तक बीमा और पैंशन की सुविधाओं को भी ले आए चोटे किसानों की जरोतों को पूरा करने के लिए सीधे उनके बैंक खातों में एक लाख बासट हजार करोड रुपे ट्रांसफर किये सीधे उनके खाते में साथियों किसानों को उनकी मेहनत के बदले उपज की सही कीमत मिले इसके लिए भी अनेक कदम उठाये गए देश ने अपने रूरल मार्केट इंफ्रास्रक्टर को मजबूत किया हमने एमेसपी तो बढ़ाई ही साथ ही साथ रिकॉर्ड सरकारी खरीद केंद्र भी बनाए हमारी सरकार द्वारा की गई उपज की खरीद ने पिछले कई दसकों के रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं देश की एक हजार से ज्यादा मंडियों को इनाम योजना से जोड़कर हमने किसानों को कहीं पर भी अपनी उपज बेजने का एक प्रेटफॉर्म दिया और इसके साथ ही देश भर की क्रशी मंडियों के आधुनी करण पर भी हमने करोड़ों रुप्य खर्च किये साथियों आज केंद्र सरकार का क्रशी बजेट पहले के मुकाबले पांच गुना बढ़ गया है हर वर्ष सवा लाग करोड़ रुपे से अधिक क्रशी पर खर्च किये जा रहे हैं एक लाग करोड़ रुपे के अग्रिकल्चर इंफ्रास्टेक्टर फंड के माध्यम से गाउं और खेट के इंदद्दीक भंडारण इसकी ववस्ता क्रिशी उपकरण जैसी अनेग सुविधाओं का विस्तार यह सारी बाते तेजी से हो रही हैं चोटे किसानों की ताकत बढ़ाने के लिए दस हजार एपियो किसान उपादक संगर्षन बनाने का अभियान भी जा रही है इस पर भी करीब साथ हजार करोड रुपे खर्च किये जा रहे हैं माइक्रो इरिगेशन फंड के आवटन को भी दो गुना करके दस हजार करोड रुपे कर दिया गया है हमने क्रॉप लोन भी दो गुना कर दिया तो इस वर्ष सोला लाग करोड रुपे हो जाएगा अब पशुपालकों को मचली पालन से जुड़े हमारे किसानों को भी किसान क्रेडिट कार का लाब मिलना शुरू हो गया है यानि हमारी सरकार किसानों के हित में हर संभव कदम उठा रही हैं लगातार एक के बाद एक नए कदम उठाती जा रही है किसानों की आर्थिक स्थिति सुद्रे उनकी सामाजिक स्थिति मजबूत हो इसके लिए पूरी इमानदारी से काम कर रही है साथियों किसानों की स्थिती को सुधारने की इसी महाभियान में देश में तीन किर्शी कानून लाए गए थे मकसद ये था कि देश के किसानों को खास कर छोटे किसानों को और ताकत मिले उन्हें अपनी उपज की सही कीमत और उपज बेचने के लिए ज्यादा से ज्यादा विकल्प मिले बर्सों से ये मांग देश के किसान, देश के किसी विशेशग्य, देश के किसी अर्थसास्त्री, देश के किसान संगठन लगातार कर रहे थे पहले भी कई सरकारों ने इस पर मन्थन भी किया था, इस बार भी संसद में चर्चा हुई, मन्थन हुआ और ये कानून लाए गए देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने, अनेक किसान संगठनों ने इसका स्वागत किया, समर्थन किया, मैं आज उन सभी का बहुत-बहुत आभारी हूँ, धन्यवाद करना चाहता हूँ साथियों, हमारी सरकार, किसानों के कल्याण के लिए, खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए, देश के क्रसी जगत के हित्में, देश के हित्में, गाउं गरीब के उजवल भविश्य के लिए, पूरी सत्य निष्ठा से, किसानों के प्रती पूर्णा समर्पन भाव से नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी लेकिन इतनी पवित्र बात पूर्णा रुप्षे शुद्ध किसानों के हित्की बात हम अपने प्रयासों के बावजुद कुछ किसानों को समझान नहीं पाए बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोध कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्पूर्ण था कृषी अर्थसात्रियों ने वैज्याकिनिकों ने प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें कृषी कानूनों के महत्पूर्ण को समझाने का भरपूर्ण प्रयास भी किया हम पूरी विनम्रता से खूले मन से उन्हें समझाते रहें अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही है हमने किसानों की बातों को उनके तर्क को समझने में भी कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरान ये विशह माननीय सर्वोच नयाले के पास भी चला गया ये सारी बाते देश के सामने है इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से ख्षमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूं कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देव जी का पवित्र प्रकाश पर्व है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूं कि हमने तीन कुरुशी कानुनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्णे लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसथ 17 में इसी महिने में हम तीन कुरुशी कानुनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्लिया को पूरा कर देंगे साथियों मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूं आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नई शुरूवात करते हैं नए शिरे से आगे बढ़ते हैं साथियों आज ही सरकार ने किसी क्षेत्र से जुड़ा एक और अहम फैसला लिया है जीरो बजट खेती यानि प्राकृतिक खेतु को बढ़ावा देने के लिए देश की बदलती आवश्यक्ताओं को ध्यान में रखकर क्रॉप पैटरन को वैज्ञानिक तरीके से बदलने के लिए MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर्सी बनाने के लिए ऐसे सभी विश्यों पर भविश्य को ध्यान में रखते हुए निरने लेने के लिए एक कमीटी का गठन किया जाएगा इस कमीटी में केंद्र सरकार राज्य सरकारों के प्रतिनीदी होंगे किसान होंगे कृष्य वैज्यानिक होंगे कृष्य अर्थसास्री होंगे साथियो हमारी सरकार किसानों के हित में काम करती रही है और आगे भी करती रहेगी मैं गुरु गोविन सिंजी की भावना में अपनी बात समात्त करूँगा देही शिवावर मोहे इहे सुब कर्मन ते कभून न टरो हे देवी मुझे ये वर दिजिए कि मैं सुब कर्म करने से कभी पीछे ना हटू जो किया किसानों के लिए किया जो कर रहा हूँ देश के लिए कर रहा हूँ आप सभी के आशिरवाद से मैंने मेहनत में पहले भी कोई कमी नहीं की थी आज मैं आपको विस्वाद दिलाता हूँ कि अब और ज्यादा मेहनत करूँगा ताकि आपके सपने साकार हो सके देश के सपने साकार हो सके आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार